फ्रेंस हमारे देश इंडिया में एक कम्यूटी ऐसी है जिसके नाम का यूज अक्सर लोग करते हैं वह कम्यूटी है बनिया का जिसे आम लोगों में ऐसी धाड़ा है कि वह कंजूस होते हैं कोई दोस् göra पार्टी देने या पैसा देने से मना करें तो अक्सर उसे हम कहते हैं बनिया बनिया के बारे बेटा बनो बनिया के तो मजा लो दुनिया के अगर सही तवर पे देखा जाये तो बनिया सही माइने में कंजूस नहीं होते। उनके पास पैसो की सही समझ होती है। पैसो की वैलूप को वो अच्छी तरह समझते हैं। आपने कभी गौड किया है कि बनिया कम्यूटी के लोग अधिक अमीर क्यों होते हैं। ये चार देख भारती मित्तल, उदय कोटक, नरेश गोयल, जेट इर्वेस के फाउंडर, प्रुकेश बंसल, फाउंडर आफ मंत्रा, अरभिंद के अजुरिवाल, चीफ मिनिस्टर दिल्ली, सचीन बैंसल, चेर्मेंड फ्लिपकार्ट। ये सारे अमीर लोग बनिया कम्यूटी से ही आते ह और ये चोटी सी कम्यूटी हमारे जीटीपी में 20% का कंट्रिब्यूट करती है, आखे कर सवाल यह है कि बनिया कम्यूटी अमीर कैसे होती है, और इनमें ऐसी क्या खुबिया होती है, जो इन्हें दूसरों से अलग करती है, वैसे इंडिया में बनिया कम्यूटी की लोग ग बनियों के बारे में अक्सर यह सम्धा जाता है कि यह बहुत कंजूस होते हैं। एक एक गुरुपई को जोड़कर यह धन्मान बंगते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ यह धाड़ा बिल्कु गलत है। बनियों के पास पैसों की वो धिमानी होती है। एक कंजूस आदमी वो दूसरा पैसों की वयलू को समझने के मामले में एक बहुत बढ़ा अंतर होता है। एक कंजूस आदमी पैसे को टाइम से जदा वयलू देता है। वो 50 रुपई को बचाने के लिए अपना कई घंटा भी खत्म कर देता है। लेकिन बनियों को टाइम की वयलू बहुत अच्छे से पता होती है। वो 50 रुपई को खर्च कर देंगे लेकिन अपने टाइम को बचाकर उसे और अधिक पैसा कमाने पर जोड देते हैं। यही फर्क होता है एक कंजूस में और पैसी की सही समझ रखने वाले इंसान में। दूसरा यह एक कंजूस आदमी हमेशा अपने सेविंग पर डिपेंट्स राते हैं। उन्हें फानेंसी फ्री होना है तो अपने खर्चे को कम करके और सेविंग करते हैं। वही बनिया सेविंग की जगह हमेशा अपने इंकम को बढ़ाने को जोड़ देता है। उसको पता होता है अपने डेली जरूरतों को कम करके कभी भी अम्हीर नहीं बना जा सकता। एक कंजूस आदमी अपने बिजनस को बढ़ाने के लिए भी पैसे नहीं खर्च करता। तो वही बनिया अपने बिजनस में दिल खोल के पैसे को इन्वेस करता है। क्योंकि उसे पता है कि जो आज पैसा हुआ अपनी बिजनस में इन्वेश कर रहा है उसे फ्यूचर में काफी अच्छा मोटा पैसा बना के दे सकता है। बनिया कम्यूटी के लोग अपने बच्चों की इजुकेशन पर और अपने बिजनस में दिल खोल की पैसा खर्च करते हैं। बनियों की खास बात यह भी है कि वो कोई समान लेने से पहले मोल भाव जरूर करते हैं। जिससे समान को कम दाम पर मिल सके और अपने कस्टमर को भी अच्छा और सस्ता समान दे सके। डिसकाउंट के बगार वो कोई भी काम नहीं करते। इसलिए अधिकतर स्टॉपिंग माल में आपको डिसकाउंट के आफर मिलते रहते हैं। उन्हें पता है डिसकाउंट सब को पसंद है। आपने ये भी कहावत जरूर सुने होगी कि बनिया लोग की साथ किताब के बहुत पक्के होते हैं। बनियों में ये खुबी होती है कि वो पाई-पाई का हिसाब अपने उंग्लियों पे रखते हैं। उनका मनी मेनेजिमेंट बहुत कमाल का होता है। कौन सा ब्यापार कीज जगा सही रहेगा। कौन सा घर ले या ना ले। अधिक खर्चों से कैसे बचना है। इन सारी चीजों में बनिया एकदम परफेक्ट होते हैं। बगर आप कभी गौर कर पाएं। सभी बनियों में आपको कुछ चीज़े कामन मिलेगी। पहली किये बनिया कभी लोंस नहीं लेते अपने बिजनस को बढ़ाने में। मान लो ये बिजनस के लिए लोंस ले भी ले, मगर लगज़री जिन्री की जीने के लिए कभी ये लोंन नहीं लेते थे। दूसरा ये, क्रेडिट कार्ट का कम यूज करते हैं। एक बनिया क्रेडिट कार्ट तभी यूज करता दिखेगा, जब उसको उस क्रेडिट कार्ट से फायदा मिलेगा। बनियों के बैंक के कावन में, आपको ज़धा पैसा नहीं मिलेगा। स्यवन एकावन में पैसे रखने की जगह, वह पैसे को बिजनेस में इंवेश्ट करना पसंद करते हैं। क्योंकि उनको पता है कि स्युमिय काव में पैसे रखने से आप महंगारी को बीट नहीं कर सकते हैं बनियों को सिर्फ लोन हुआ क्रेट कार्ट की ही नहीं बलकि टैक्स का भी बहुत अच्छी नालिज होती है और कानुन के दारे में रहकर कितना टैक्स बचाया जा सकता है यह हर इज बनियों को अच्छे से पता होती है यह सारी खुबियां मनी मनेजमेंट के कटेग्री में आती है जिसे बनियां बहुत सिर्फली लेते हैं और दोश्तों यह कम्यूटी धनी होने का एक बहुत बहुत बरा डिजन है यह सारी खुबियां बनियों को जो आम लोगों से उन्हें अलग करती है उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा आपके मन में किसी की प्रकार का सवाल है तो आप हमें कमेंट जरूर बता है इस चनल के अगर आप पहली बार आएं तो प्लीज इस चनल को सस्क्राइब जरूर करें जय हिंद